फिर दोहरा, जो इंसान दिन के 24 घंटों में से अपने शरीर को एक घंटा, एक घंटा, एक घंटा ना दे सके, उसे मर जाना चाहिए। Kill yourself.
दोस्तों, आजकल की दौड़ती भागती ज़िंदगी में खुद को फिट और स्वस्थ रख पाना सबसे मुश्किल काम होता है, लेकिन आयुर्वेद की कुछ बातों को अपनाया जाए तो स्वस्थ रहना बहुत ही आसान है। दोस्तों, अगर आप रेगुलरली dr Biswaroop Roy Chowdhury जी को फॉलो करते होंगे तो आप स्वस्थ रहने की इन पांच सूत्रों के बारे में ज़रूर जानते होंगे, जो हर किसी के लिए बेहद महत्वपूर्ण है। दोस्तों, स्वास्थ्य बिल्कुल आपकी जमा पूंजी की तरह है। अंग्रेजी में कहें तो health is wealth, और हम इन दोनों को जब तक खो नहीं देते तब तक हमें अब इसकी असली कीमत समझ नहीं आती। और दोस्तों, जब हम बहुत बीमार हो जाते हैं तब हम सोचते हैं कि हमें अपनी स्वास्थ्य पर ध्यान देना चाहिए था, लेकिन हम बीमार होने से पहले ही अपने अगर, अ, स्वास्थ्य पर ध्यान दें तो बीमार होने की तकलीफ़ ही ना उठानी पड़े। जितना समय लोग आजकल अपने मोबाइल को देते हैं ना, मतलब अगर उसमें से थोड़ा सा भी समय निकाल के अपने स्वास्थ्य को दें तो आप अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते कि लोगों का जीवन कितना बदल सकता है। तो बात करते हैं स्वस्थ रहने के इन पांच सूत्रों के बारे में जो dr Biswaroop Roy Chowdhury जी हमेशा बोलते हैं। नंबर एक, हमेशा बाएं तरफ सोएं, स्लीप ऑन योर लेफ्ट side. हमारे पेट की बनावट के हिसाब से अगर हम दाएं तरफ होकर सोते हैं तो हमारे पेट में उपस्थित अम्ल, स्टमक एसिड, कई तरह से नुकसान पहुंचाता है, जैसे खाना ठीक से हजम नहीं होता, Digestion Problem, रक्त संचार में रुकावट आना, ब्लड फ्लो का प्रॉब्लम, सीने में जलन, Heart Burn, ऐसी कई तरह की बीमारी हो सकती है। इसके विपरीत अगर हम बाएं तरफ मुड़कर सोते हैं रात को तो खाना ठीक से पचता है और बाकी दिक्कतें भी नहीं होती हैं। नंबर दो, दिन में तीन से चार लीटर पानी पिएं। दोस्तों, आजकल ज़्यादातर लोग अपनी रोज़मर्रा के कामों में इतना ज़्यादा व्यस्त होते जा रहे हैं कि पानी पीना भूल ही जाते हैं या बहुत प्यास लगने पर भी पानी नहीं पीते, जो हमारे स्वास्थ्य के लिए बिल्कुल ठीक नहीं है। पानी पीने से आपका शरीर हाइड्रेटेड रहता है और आपके शरीर की ऊर्जा बरकरार रहती है। पानी शरीर में वसा और कार्बोहाइड्रेट को संचालित रखता है। नंबर तीन, ज़्यादा से ज़्यादा टहलें। दोस्तों, dr Biswaroop Roy Chowdhury जी के मुताबिक स्वस्थ रहने के लिए हमें कम से कम रोज़ आठ हज़ार कदम चलना चाहिए। लेकिन अगर आप किसी से भी पूछें तो कि आप रोज़ कितना चलते हो तो उसका जवाब लोग ठीक से बता भी नहीं पाएंगे। अगर आप रोज़ ये जानना चाहते हैं कि आप रोज़ कितने कदम चलते हैं तो आप अपने मोबाइल में ऐसे किसी ऐप को इंस्टॉल करके रोज़ हिसाब रख सकते हैं। नंबर चार, खाने को बत्तीस बार चबाएं। दोस्तों, आयुर्वेद में कहा गया है कि किसी भी बीमारी का जड़ हमारा पेट ही होता है।
अगर हम अपने पेट को स्वस्थ रखते हैं तो या पेट का ख्याल रखते हैं तो हम कई बीमारियों से बच सकते हैं। और पेट को ठीक रखने के लिए दो चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। पहली, तला भुना या बासी खाना ना खाएं, नो जंक फूड, और कुछ ऐसा खाएं जो आसानी से पच सके। इन दोनों में से आसानी से बचा जा सकता है अगर आप अपने खाने को निगलने से पहले बत्तीस बार चबा लेते हैं। जी हाँ दोस्तों, तो आप अपने खाने को बत्तीस बार चबा कर खाएं, इससे हमारे पाचन तंत्र को खाना पचाने के लिए ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़ता और खाना आराम से हजम हो जाता है। नंबर पाँच, स्वस्थ वातावरण, healthy एनवायरनमेंट। दोस्तों, आप अपने आसपास या आप उन लोगों के साथ रहते हैं जो जंक फूड ज़्यादा करते हैं, धूम्रपान और मदिरा का सेवन करते हैं, तो हो सकता है कि आप भी वैसे ही दिनचर्या बना लें। लेकिन अगर आप इसके विपरीत व्यायाम, योगा और अच्छे खाने वाले लोगों, मतलब स्वस्थ वातावरण वाले लोग आपके साथ या आप उनके साथ उठते बैठते हैं, तो हो सकता है कि आप उनके दिनचर्या में ढल जाएं। आप अपने पास सबसे करीब उन लोगों को चुनिए जिनकी दिनचर्या स्वस्थ और मतलब अच्छा खाने वाले हों, व्यायाम करते हों और धूम्रपान मदिरापान से दूर रहते हों। इससे आपके स्वास्थ्य में असर पड़ेगा और आप स्वस्थ रहेंगे। तो दोस्तों, ये थे स्वस्थ रहने के पांच सूत्र जिन्हें आपको अपने जीवन में ज़रूर अप्लाई करना चाहिए। नंबर एक, हमेशा बाईं तरफ सोएं। नंबर दो, दिन में तीन से चार लीटर पानी पिएं। नंबर तीन, ज़्यादा से ज़्यादा टहलें। नंबर चार, खाना को बत्तीस बार चबाएं। नंबर पाँच, स्वस्थ वातावरण में रहें, स्वस्थ वातावरण वाले लोगों के साथ रहें। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं आपको नेक्स्ट अच्छी वीडियो के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत।